नमस्कार दोस्तों, सिविल टेक हर्ष चैनल में आपका स्वागत है। For latest video please subscribe my channel. आज का टॉपिक है कंक्रीट mix ratio. इसमें मैं आपको दिखाऊंगा कितने टाइप के ग्रेड होते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे proportion of concrete. The process of relative proportion of cement, sand, aggregate and water so as to obtain a concrete of desired quality is known as proportion of concrete. अब दोस्तों इसमें प्रपोर्शन क्या है? अब इसमें प्रपोर्शन क्या है? अगर हमारी रिक्वायरमेंट 20 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर की है, जिसमें सीमेंट, सैंड, एग्रीगेट, वाटर का रेशियो 20 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर होगा, तो इसे प्रपोर्शन कहेंगे। फार्मूला कंक्रीट mix ratio का होता है one is to N is to two N. दोस्तों मिक्स प्रपोर्शन में grade of concrete M five, M seven point five, M ten, M fifteen, M twenty, ये सब आपके ग्रेड हैं। इसमें एम फाइव में एक बोरा सीमेंट, पाँच बोरा सैंड और एग्रीगेट दस बोरा होगा। ये आपका पहले जो मैंने फार्मूला बताया था कंक्रीट मिक्स का one is to N is to two N, उसी पर है ये। एम सेवन पॉइंट फाइव में एक पार्ट सीमेंट होगा, चार पार्ट सैंड होगा और आठ पार्ट एग्रीगेट होगा। उसी प्रकार M10 में एक सीमेंट होगा, तीन बोरा सैंड होगा, छः बोरा एग्रीगेट होगा। M15 में एक बोरा सीमेंट होगा, एक बोरा, दो बोरे सैंड होंगे और एग्रीगेट चार बोरा होगा। M20 में एक बोरा सीमेंट होगा, डेढ़ बोरा सैंड होगा और तीन बोरा एग्रीगेट होगा। M25 में एक बोरा सीमेंट होगा, एक बोरा सैंड होगा और दो बोरे एग्रीगेट होंगे।
दोस्तों, अब इम्पोर्टेंट चीज़ आती है कि वाटर सीमेंट रेशियो है। वाटर सीमेंट रेशियो हम कैसे निकालेंगे वो मैं अभी आपको बताऊंगा। अभी आप देखिए, ये grade of concrete है, M five, M seven point five, M ten. इनका comprehensive strength newton per M M square में होता है। एम फाइव का फाइव होगा पर न्यूटन पर M newton per M M square. M seven point five का सेवन पॉइंट फाइव होगा, M10 का टेन होगा, M15 का फिफ्टीन होगा, M20 का ट्वेंटी होगा, M25 का ट्वेंटी फाइव होगा। इसी तरह ये आगे बढ़ता हुआ एम एट्टी तक चला जाता है। एम थर्टी से एम एट्टी तक DesignMix कंक्रीट हो जाता है। इसके बाद ये DesignMix कंक्रीट में इसको बनाया जाता है। अब कंक्रीट का ग्रुप होगा जिसे हम देख रहे हैं, M10 से M20 तक ऑर्डिनरी कंक्रीट में होगा। उसके बाद M25 से M55 तक स्टैंडर्ड कंक्रीट में होगा। M60 और M80 ये high strength concrete concrete group में आते हैं। अब हमें देखना है water cement ratio. The water cement ratio varies from 0.4 to 0.7 depending, depending on exposure condition. Normal concrete में वाटर सीमेंट रेशियो जो है 0.4 से 0.7 तक रहता है और ये डिपेंड करता है मौसम के कंडीशन पे कि माइल्ड रहेगा, मॉडरेट रहेगा, एक्सट्रीम रहेगा, उसके अनुसार हम कंक्रीट में वाटर सीमेंट रेशियो रखते हैं। तो नॉर्मल 0.4 टू 0.7 रेशियो हम कंक्रीट में वाटर रखते हैं। तो, तो दोस्तों, ये था आज का टॉपिक। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।